नमस्कार दोस्तो मेरा नाम अमर्जित कुमार है हमारे और आपके यूटूब चैनल study find में आप लोग का बहुत स्वागत है दोस्तो ये मेरा पहला वीडियो है इस चैनल पे दोस्तो आप लोगों से मेरा निमिदन रहेगा कि आप जो है इस वीडियो को पुरा देखिए और समझे और हो सके तो अपने फ्रेंड के साथ इसे सेर करें तो आईए और एक बात और मै आपको इनकी पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नहीं बोलूँगा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है उसके बाद ही आप मारे इस सब्सक्राइब करें तो दोस्तो आज में आप लोग के साथ इनकी आयू चेप्टर पराने वाला हूँ जो बहुत तो आप लोगों से मेरा निवेदन रहेगा कि इस आयू चेप्टर को अच्छी तरह से पढ़ें और समझें तो सब्सक्राइब मैं आप लोग को एक कोंसेप्ट देना चाहता हूँ आयू के बाड़े में मान के चल दे आच एक नट यह आयू है आप लोग के सामने इस आयू को एज बोलते हैं मान के चल यह मेरा एज 25 साल है और आपका एज 20 साल है तो आप हमसे कितना छोटे हैं तो इनकी 5 साल छोटे हैं अच्छे ठीक है एक और एक एक जामपल मैं आप लोग के साथ इनकी स्वेर करता हूँ मान के चलिए ये कोई लड़का है ओके और इसका नाम मान लेते हैं मोहन एक और लड़का है इसका नाम जो है मान लेते हैं सोहन मान लेते हैं मोहन का आयू जो है 50 साल है इनकी 50 वर्स है और सोहन का आयू 60 वर्स है अब देखी कोईस्टन में क्या रहेगा कोईस्टन में ये रहेगा कि मोहन जो है सोहन से कितना छोटा है या फिर सोहन जो है मोहन से कितना बड़ा है ये जो है आयू चेप्टर से बहुती आसान कोस्टन जो है एकजाम में पूछे जाते हैं और आप लोग साइथ इसे अच्छी तरह से समझ रहे हैं तो अभी मैं आप लोग इसे इनकी पूछता हूं कि मोहन जो है सोहन से कितना छोटा है तो बहुत ही इजी कोस्टन है कि सोहन का एज है 60 साल और मोहन का एज है 50 साल तो आप इसमें 60 में से 50 घटा के बोल दिजेगा 10 साल जो है मोहन जो है सोहन से छोटा है कितना साल चोटा है दस साल चोटा है फिर उसी परकार जो है आता है कि सोहन जो है मोहन से कितना बढ़ा है यह दे कि कितना साल बढ़ा है तो आप लोग आसानी से कह सकते हैं मोहन जो है सोहन से दस साल बढ़ा है ठीक है एक और कॉंसेट मैं आप लोगे साथ लेता हूँ माल लेते हैं मोहन का एज 20 साल है 20 वर्स है और सोहन का एज 25 वर्स है आपको एक कोशन पूछ देगा भाई कि मोहन का उम्र अनुपात सोहन का उम्र इसमें जो आपको अनुपात भी मतलेंगी पूछ सकता है जो बहुत ही इजी कोशन है और मैं आप लोग को अनुपात इनकी चेप्टर भी इनकी पढ़ाऊंगा आगे में तो आप लोग जो है इस एक शेट्विन रहिएगा तो मोहन का उम्र है 20 वर्स और सोहन का उम्र है 25 वर्स तो आप लोग जानते होंगे अनुपात का अर्थ होता है भाग मतलब डिवाइड होता है तो यह हो गया 20 वर्स बटे 25 तो आप लोग इसे अच्छी तरह से काट सकते हैं पहुंच चोग के 20 पचे 25 पचीश इनकी 4 बाइफाई तो इसका अंसर कितना हो जाएगा मुहान का उम्र और सुहन के उम्र का अनुपात फोर अनुपात थाई ओके अच्छ ठीक है तो अब मैं चलता हूँ अपने बुक के तरफ और एक कोस्टन आप लोग के साथ मैं शेयर करता हूँ तो झाओ की पहले मुझे से इसे मिज्टानीं दीजिए हैं तो कि को कुस्टन है राम और मोहन के वर्तमान आयू का अनुपात कुस्तर नमर फ़र्स्ट राम और ओके राम और मोहन के वर्तमान आयू कानुपात राम और मोहन के वर्तमान आयू का अनुपात थ्री अनुपात फाइब है और यदि इसके वर्तमान आयू का यूग आयू का यूग कितना है 32 वर्स है तो मोहन और राम का वर्तमान ग्याद करें और मोहन का मोहन का वर्तमान उम्र ग्याद करें यह कोस्टन बहुत अच्छा कोस्टन है और इससे टैप के कोस्टन जो है आपकी एक्जाम में आ सकते हैं तो आप जो है इसे अच्छी तरह से समझें तो इस कोस्टन में पहले बोला गया है राम और मोहन के वर्तमान आयू का अनुपात कितना है थ्री अनुपात फाइब है ओके और इसके वर्तमान आयू का जो कितना है बतिस वर्स है तो इसमें जो है इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको इसमें अनुपातिक रासी मानना परेगा माना की अनुपातिक रासी एक्स ओके फिर जो है राम पहले है तो इसका अनुपात जो हगा वो बियर की पहले ही होगा और ये मोहन बाद में है तो इसका अनुपात भी बाद में होगा इस बात को अप लोग को धियान में रखना है तो राम का आयू कितना हो जाएगा राम पहले है इसलिए अनुपात में जो पहले होगा वो राम का होगा तो ये 3X उके उसके बाद में मोहन का उम्मर आयू कितना है ये 5X हो अब देखिये according to question क्या बोल रहा है इसके वरतमन आयू का योग 32 लएद्वर्स होगा तो इसका मतलब क्या हुआ 3x plus 5x is equal to 32 कहें कि यह हो गया राम का एज और यह हो गया मोहन का यह इस दोनों का योगफल कितना है 32 वर्ड से तो अब आप इसे solve कर सकते हैं एनकी 5, 3, 8x is equal to 32 अब इसे x बड़ाबर 32 बटे 8 तो आठ चोके 32 एनकी x का मान निकल गया फोर अब जो है इस x का मान जो है इस राम के आयू में रख देना है 3 into 4 एनकी चाड़तिया बार है उसी परकार मोहन का भी आयू में x का मान रख देना है एनकी 5 के 20 वर्स तो इस तर इससे जो है राम और मोहन के आयू जो है निकल गया है ओके तो एक और कोस्टन इसी पर लेते हैं जो बहुत ही इसी कोस्टन में आप लोग के साथ इनकी शेयर करऊंगा उसके बाद इससे हाट कोस्टन भी आप लोग को सोहन और मोहन के वर्तमान आयू का नपात कितना है डोग पात साथ है और इसके आयू के योगफल आयू का योगफल कितना है एटीवण है एटीवण यर्स है तो इन दोनों के वर्तमान आयू ग्याद करे इन दोनों के वर्तमान आयू ग्याद करे अब ही मैं आप लोग के साथ इनकी बहुत ही इसी कोस्टन ले रहा हूँ उसके बाद इससे भी हाट कोस्टन आप लोग को मिलेगा तो आप लोग जो है घव रही है तो अच्छे ठीक है इसको मैं पहले सॉल्व करता हूँ वो सके तो आप एनकी वीडियो पाउस करके आप पहले इनकी सॉल्व कर लेजिए उसके बाद आप मेरा एनकी सॉलिसन देख लेजिए गाँ तो फिर इसमें भी आपको अनपातिक रासी मानना पड़ेगा ठीक तो माल लिजिये माना की अनपातिक रासी एक्स इस टैप के सवाल में आपको जाए अनपातिक रासी मानना ही पड़ेगा तो सोहन की आयू हो जाएगा सोहन का आयू कितना हो जाएगा हमने आपको पहले बोल चुका है जो पहले रहेगा उसका अनपात भी पहले वाला होगा ठीक और जो बाद में होगा उसका अनपात भी बाद वाला होगा तो सोहन का आयू इनकी सोहन जो है पहले है मोहन का आयू कितना है 7x ठीक आप देखिए according to question क्या बोल रहा है according to question बोल रहा है इनके आयू का योगफल 81 है तो according to question आप इनकी बोल सकते हैं इनकी 2x plus 7x is equal to 81 अब आप इसे solve कर सकते हैं साद्धू 9x 9x is equal to 81 इसे आप x का मन निकाल सकते हैं x का मन 81 by 9 is equal to 9 इनकी x का मन निकल गया है 9 अब यह x का मन जो है इसमें सोहन की आयू में और 1 की आयू में वेपुट कर देना है तो यह हो जाएगा सोहन की आयू 2 into x का मन है 9 निकला अभी तो नुदनी 18 years हो जाएगा आपको मुहन कायू उसके बाद है sorry 18 words हो गया आपको इनकी सोहन कायू उसके बाद मुहन कायू है 7 into 9 तो साथ नमा 63 years जो है मुहन का यूनिकल गया है इस टैप की question मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग इनकी समझ रहे होंगे तो अब इससे थोड़ा और हाई लेवल का question आप मैं इनकी लेते हैं अब जो है question नमर 3 चलेगा question नमर 3 अब देखिए राम और स्याम के आयू का अनुपात दू अनुपात फाइब है और इसके आयू का अंतर अठारे है अठार वर्स है तो इसके आयू ग्यात करें अब देखिए दोस्तों इससे पहले जो था इसमें जो है योगफल था इससे पहले वाला सवाल में जो है योगफल था अंतर के अस्थान पर क्या था योगफल और इस कोस्टन में जो है इसमें जो है अंतर इनकी पूछ दिया गया है तो इसको भी बहुत यासाम तरीके से आप लोग इनकी बना सकते हैं तो जो मैंने पहला मेठड बताया था उसी प्रकाड इससे भी आप लोग बनाना पड़ेगा तो इसमें भी कहें कि अनुपात है तो इसमें भी आपको अनुपातिक रासी मनना पड़ेगा तो मना की अनुपातिक रासी एक्स मन लिजे अनुपातिक रासी होगया एक्स अब देखिए राम का आयू कितना हो गया यह 2X हो गया और स्याम का IU 5X हो गया अब देखिए कुस्टन में बोल रहा है इनके IU का अंतर अंतर जब भी निकलेगा तो इसमें बड़ा में से छोटा को घटाना पड़ेगा उसके बाद ही काय की हम लोग जानते हैं किसी का उम्र जो है मैनस में हो नहीं सकता है ऐसा हो नहीं सकता है किसी का उम्र जो है घटों में हो ऐसा तो हो नहीं हो जो ही नहीं सकता है तो इसमें जो बड़ा है उसमें से पहले घटा लेजिए अब according to question जो है क्या है इसके अंतर यानकी सयाम के आयू का अंतर और तो राम की आयू का अंतर कितना है 5x-2x is equal to 18 ओके तो 5x में से 2x गया तो कितना हो गया इनकी 3x is equal to 18 अब इसे x का मान निकाल सकते हैं 18 बटे 3 एनकी 3,6 के 18 एक्स का मान निकल गया है 6 अब इस x की value को राम की आयू और स्याम की आयू की value में पुट कर देना है इसे जो है राम की आयू निकल जाएगा इनकी 2 x x का मान है 6 इनकी छोदनी 12 years राम की आयू और 5 x 6 इनकी छोपंच है इनकी 30 words हो गया स्याम की आयू अब आप इसे इनकी जाच करना चाहते हैं तो वो हम कैसे कर सकते हैं बहुत ही easy है स्याम की आयू में से राम की आयू को घटाने पर आपको 18 आना चाहिए अगर आपको 18 आ जाता है इसका मतलब यह हुआ कि आपका आंसर बिल्कूर सही है अगर 18 नहीं आता है तो इसका अर्थ है कि आपका आंसर गलत है तो आए पहले इसको मैं जांच कर लेता हूँ तो इसमें इनकी स्याम का आयू है 30 मैनस और राम का आयू है 12 वर्स अब इसे घटाने पर आपको 18 मिलेगा ही मिलेगा अगर आपको 18 मिलता है तो इसका अर्थ है कि आपका आंसर यह 12 और 30 बिल्कूल सही है तो दोस्तों अब मैं इससे थोड़ा और हाई लेवल का कोश्चन अब मैं लेता हूँ और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग जो है अची तरह से समझ रहे होंगे कोश्चन है आप लोग के सामने यह कोश्चन नमर फोड़ होगा सीता और गीता के वर्तमान आयू कानपाथ आयू कानपाथ मान लेते हैं फोर अनपाथ फाइब है और गीता का उम्मर गीता का उम्मर बीस वर्त है तो सीता की आयू ज्याद करें आयू ज्याद करें दोस्तों बहुत ही easy question है यह पहले वाले question से हलका उपर question है high level का question बहुत ही easy question है आप लोग इसे बना सकते हैं तो आप लोग पहले इस वीडियो को पाउस कीजिए फिर अपने copy में इसे बनाईए उसके बाद फिर आप मेरा solution देख लेगा तो आईए अब मैं इसे solve करता हूँ तो सबसे पहले गीता की उम्र है कितना गीता का उम्र है 20 साल ठीक गीता का उम्र है 20 साल और अनुपात में है सिता और गीता की अनुपात कितना है यह जिए 4 अनुपात 5 है और इसमें जो है गीता बाद में है अन्त में है इसलिए इसका अनुपात भी बाद में होगा अनुपात है 5 जो की बाद में है और इसमें गीता भी बाद में है तो गीता का अनुपात कितना है गीता का आयू अनुपात में कितना हो जाएगा इसका आयू अनुपात में कितना हो जाएगा 5X ठीक और हमको question में बोला गया है गीता का उम्र जो है 20 साल ओके तो गीता का आयू के question में 20 साल और अनुपात में है 5X तो इससे जो है आपको X का मान निकल जाएगा 20 बटे 5 इसकल टू 5 चुके 20 X का मान 4 निकला X का मान 4 निकला अब देख सकते हैं और एक बात और अब देखिए इनकी सीता का अनुपात कितना निकलेगा सीता का अनुपात है 4 4X होगा हमने आपको इससे पहले वाले question में हमने बोल चुका है कि इसमें जो है आपको अनुपातिक रासी मानना ही परेगा अगर आप अनुपातिक रासी नहीं मानते तो फिर आपको question नहीं बनेगा जो लगा अब यह नो पड़को बाद ओके तो मैं कहाँ है यह इनकी सिता का अनुपात में कितना है 4X है इसमें जो है x कमान आप आपको पूट कर सकते हैं x कमान निकला है 4 इनकी चार्चों के 16 वर्स हो गया सिता का इस तब के question में जो है आपको अनुपात मतलब अनुपात वाले question में आपको अनुपातिक रासी मानना ही पड़ेगा अगर आप अनुपातिक रासी नहीं मानते तो फिर आपको question का answer नहीं मिलेगा तो इसमें आप एक बात धियान में धर लेजेगा कि आपको इसमें अनुपातिक मानना ही पड़ेगा अंद्पातिक राशी ओके तो अब मैं थोड़ा इसे और हार्ट कोस्टन आप लोग के सामने रखता हूँ कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्रीज एक लाइक कर दीजिए गा इसे मेरा जोए थोड़ा होसला बढ़ जाएगा ओके तो इनकी सिता के अस्थान पे नाम रख लेते हैं रमेश और गीता के अस्थान पे नाम रख लेते हैं महेश और अनुपात में जो है अनुपात को भी थोड़ा इनकी बदल लेते हैं इसका अनुपात फाइब इसका अनुपात मान लेते हैं आईट और गीता के अस्थान पे क्या अंधर लेते हैं रमेश रमेश का उम्र जो है उम्र के अस्थान पे कितना रख लेते हैं असी रख लेते हैं ओके तो इससे जो है इनकी महस क्या यू ज्याद दरे तो दोस्तो आप लोगे साथ आप लोग के सामने एक और question है जो बहुत ही easy question है रमेश और मेहश के वर्थमान आयू का अनुपाद 5 अनुपाद 8 है और रमेश का आयू जहाए 80 वर्थ है तो मेहश का आयू ग्यान करें जो इससे पहले भी मैंने आपको इस question को solution बना चुका हूँ तो आप लोग भी इस वीडियो को पाउस करके बनाईए तो अब मैं अपना question बनाता हूँ इसमें हमने आपको पहले ही मतलब इनकी बोल चुका हूँ कि अनुपाद में आपको अनुपादिक रासी मानना ही पड़ेगा अगर आप अनुपादिक रासी नहीं मानते हैं तो फिर आपको question नहीं बनेगा एक बार मैं फिर इसे विस्तार से आप लोग को पताता हूँ माना कि अनुपादिक रासी एक्स आप जो एक्स के अस्थान पर कुछ भी मान सकते हैं एक्स वाई जैड एबी सी दे कुछ भी मान सकते हैं उससे जो आपके आंसर में कोई फ़र्ट नहीं पड़ेगा ओके तो और इसमें question में क्या बोला गया है रमेश का आयू कितना है असी वर्स है रमेश का आयू अनुपात में कितना हो जाएगा ये रमेश पहला है और अनुपात में पहला है तो इसका हो जाएगा 5x और question में कहा गया है रमेश का आयू 80 वर्स है 80 is equal to 5x इससे आपको जो है x कमान निकल जाएगा 80 बटे 5 फाइब से इसे काटिये तो पाँच एकम पाँच पाँच चा के 30 इनकी x कमान 16 निकल गया x कमान 16 अब देख सकते हैं x कमान निकला है 16 और जो है इसमें question में कहा गया है महेश की आयू ग्याद करें इनकी महेश का आयू कितना होगा तो फिर उसी प्रकार महेश का आयू अनुपात में कितना है होगा अनुपात में है 8x 8x और इसमें जो है आप x के अस्थान पे x का जो मान निकला है वो इसमें इनकी put कर दिजेगा इससे जो है x command आसानी से निकल जाएगा ओके अब मैं थोड़ा और एक और question आप लोग के सामने मैं रखता हूँ अब देखिए question है अब मैं इसे थोड़ा और high level का question आप लोग के सामने रखता हूँ कि अच्छा question है आप लोग पहले इसे अपने copy में पर नहीं है उसके बार मेरा solution आप लोग जो है देखिए गा question number five oh question number five question है पांच वर्स पूर्व पांच वर्स पूरू कुस्सलों पर मैं पेले पढ़ लेता हूँ क्या है question ने के पांच वार्ष पुर्म रमेश और गनेश की वर्थमन आयु कानु पाह सर्छी पांच वार्ष पुल्भ रमेश और गनेश की आयु कानु पाथ फॉर अनुपात फाइव है और बर्तमान में गनेश का आयू कितना है बर्तमान में गनेश का आयू कितना है यहनकी पचीस वर्स है तो रमेश का आयू ग्याद करे रमेश का आयू ग्याद करे तो दोस्तों पहले आप इस वीडियो को पाउस कीजिए फिर आप अपने कोपे में इसको बनाईए उसके बाद इस वीडियो को देखिए आगे तो आईए अब मैं इसका solution आप लोग को देता हूँ इसका solution कैसे निकले रहा हूँ इसमें जो बोल रहा है अनकी 5 words पूर्व तो जो व्यक्तियन की 5 साल पहले है तो उसको वर्तमान में आना पड़ेगा ममन के चलते हैं यह है रमेश और यह है गनीश इन दोनों का आयू जो है इनकी 5 साल पहले 5 words पूर्व था अनुपात में कितना था अनुपात में था 4 अनुपात 5 था अगर हम इसको इनकी वर्तमान में लाते हैं तो इसमें इनकी 5 5 एड़ करना पड़ेगा उसके बाद ही न वर्तमान में आ जाएगा तो सबसे पहले आप इसमें अनुपातिक रासी मन लेजिए इसका अनुपातिक रासी 4X और इसका 5X अनुपातिक रासी यह भी इनकी 5 साल पहले का उम्र है अब इसको जो है वर्तमान में लाना पड़ेगा तो इसमें भी 5 एड़ करना पड़ेगा और फिर इसमें भी 5 एड करना प्रहेगा ओके अब देखिए कुस्टन में क्या बोल रहा है कुस्टन में बोल रहा है इसके वर्तमान में इसके गनिश का आयू है 25 वर्स ओके तो इसमें यह है गनिश इसमें 5x प्लस 5 is equal to 25 इससे आपको एक्स कमान निकल जाएगा 5x is equal to 25-5 is equal to 20 इससे एक्स कमान निकल जाएगा 20 वर्त पांच एनकी पांच चोके बीश एक्स कमान निकल गया है फोर एक्स कमान निकल गया है फोर अब इस x कमान जो है इस रमेश में इनकी पुट कर दिजएगा इससे जो है रमेश का वर्तमान आयू निकल जाएगा तो 4x प्लस 5 है रमेश का आयू तो 4 into x कमान निकल आए 4 x कमान 4 प्लस 5 तो यह हो जाएगा छो इनकी चार्च प्लस 5 इनकी एक्स वर्स जो है किसका एज हो जाएगा यह हो जाएगा रमेश का एज एक्स वर्स ओके तो दोस्तो मैं उमीद करता हूँ आप इस सवाल को समझ गए होंगे तो एक बार और मैं इसे समझाने के कोशिस करता हूँ कोश्तन में बोला गया है पांच वर्स पूर्व रमेश और गनेश की आयू का अनुपाद 4 अनुपाद 5 है और इसके वर्तमान में गनेश का आयू कितना है 25 वर्स है वर्तमान में गनेश का आयू 25 वर्स है तो रमेश का आयू ग्यात करे तो मैंने इसमें क्या किया है पहले ये हो गया है रमेश और ये हो गया गनेश इसका जो है उम्र का अनुपात है फूर अनुपात फाइब है हमने इससे पहले वाले इस फॉस्सन में मैंने आपको बता दिया है कि अनपात जब भी हो तो इसमें पहले अनपातिक रासी मान लेते हैं तो इसमें भी हमने पहले अनपातिक रासी मान लिया है अब इसमें 4X इसका अनपातिक रासी होगा फिर इसमें 5X इसका भी अनपातिक रासी होगा अब ये जो अनुपात है ये अनुपात है इनकी 5 साल पहले वाला है तो इसको जा है वर्तमान में लाना पड़ेगा तो इसमें भी एनकी 5 एड़ कर दिये उसके पाद गनेश में 5 एड़ कर दिये तो इससे यह होगा इसका और इसका जो अम्र वर्तमान में आ गया है है 4x प्लस 5 ये 5x फ्लस 5 और इसमें जो है एन की गन्यस का वर्तमान एज कतना है 25 वर्स है तो और की 5x फ्लस 5 is equal to 25 5x is equal to 25-5 is equal to 20 x is equal to 4 x कमान निकल गया 4 अब इस एक्स कमान जो है इसमें पूट कर दिये तो इससे जो है रमिश का आयू निकल गया ओके दोस्तों तो अब मैं इससे थोड़ा और हार्ट कुस्टन लेता हूँ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो के लाइक अवस करते हैं इससे जो है मेरा थोड़ा हिमत बढ़ जाएगा ओके तो अब इसमें जो है दो साल पहले वाला कुस्टन ले लेते हैं दो वर्सपूर रमेश और गनेश की आयू का अनपात इसको भी थोड़ा एनकीद बदल देते हैं अनपात माल लेते हैं फाइव अनपात छो और वर्तमान में गनेश का आयू माल लेते हैं कि इसका माल लेते हैं मतलब 31 वर्स माल लेते हैं इंक लगता है कितम हुए 31 वर्स ओके तो रमेश का आयू ग्याद करें फिर उसी परकार हमको करना है इसमें भी यह हो गया रमेश और यह हो गया गनेश अब इन दोनों का एज जो है दो साल पहले कितना है अनपात में कितना है फाइव अनपात छो कब का दो वर्स पहले का है इसका एज तो इसमें हमको पहले हमने आपको पहले बोल दिया है कि आपको इसमें अनपात रासी महनना पड़ेगा उसके बाद आपको क्वेशन नहीं बनेगा तो इसका हो गया फाइव एक्स रमेश का अनपात हो गया फाइव एक्स गनेश का अनपात हो गया छो एक्स तो 5X प्लस 2 फिर उसी परकार 6X प्लस 2 अब यह जो है आ गया किसमें वर्तमान में आ गया अब यह आ गया वर्तमान में आ गया अब जो है गनीश का आयू कितना है 31 वर्स है यहां पर 31 नहीं रखें यहां आप इनकी 32 वर्स रख लेजिए इससे जो है गुष्टन जो है असानित से बन जाएगा 32 6X is equal to 32 minus 2 इनकी 32 में से दूग गया 30 6X बराबर 30 इससे जो है आप X का मान निकल सकते हैं 6X बराबर तो इससे X का मान 35 एक्स का मान निकल गया 5 अब इस X का मान जो है इसमें इनकी पुट कर देना है इससे जो है आपको X का मान मतला इनकी रमेश का आयू जो है इसमें निकल जाएगा 5X प्लस टू अभी हमने X का मान निकला है 5 इनकी एक्स का मान निकला मैंने 5 प्लस टू एनकी 25 प्लस टू इस इकोल टू हो गया 27 एर्स इनकी 27 एर्स हो गया रमेश का आयू गनेश का आयू हमको एनकी पहले से ही पता है ही ओके तो दोस्तो एक और सवाल जो है इस पे एनकी लेते हैं कि अब लेते हैं बाद वाला सवाल इनकी छो वर्स बाद इनकी छो वर्स बाद राम और स्याम का आयू का अनुपात दो अनुपात फाइव एक मिनट इसे जो पुरा मिटा की लिखना पड़ेगा उसके बाद ही बनेगा अन्यता नहीं बनेगा फिर मुझे एस पेस नहीं मिल पाता है कि अधिए पुर्शन नमर कितना हो जाएगा साथ हो जाएगा यह कुस्षन नमर साथ कुस्षन है आप छो वर्स बाद छो वर्स बाद राम और स्याम के आयू का अन्पात छो वर्स बाद राम और स्याम के आयू का अन्पात दो अन्पात दो सोरी फोर अन्पात फाइब हो जाएगा अगर राम का वर्तमान एज अगर राम का वर्तमान आयू आयू कितना मन लेंगे आयू मन लेते हैं बीस वर्स हैं बीस वर्स हैं तो तो स्याम का आयू ग्याद करें इंक लगड़ा है खतम हो गया थोरा इंक भर लेते हैं उसके बाद तो अब मैं इंक भर लिया हूं वह थोरा इंक खतम हो गया था इसलिए आप लोग को भी प्रोब्लेम हो रहा होगा तो छो वर्स बाद राम और स्याम की आयू का अनुपाद 4 अनुपाद 5 है मतलब हो जाएगा अगर राम का वर्तमान आयू 20 वर्स है तो स्याम का आयू क्या आत करें इस तब कोस्टन जो है इसे पहले मैंने बताया था उसी पर ये भी कोस्टन है किसी बनाने के कोसिस कीजिए according to कोस्टन क्या बोल रहा है इसको पहले समझे छो वर्स बाद ये मान लिजिए ये राम है और ये है सियाम अब इसके दो है छो वर्स बाद इसके आयू का अनपात हो जाएगा कितना फोर अनपात फाइब ये जो है छो वर्स बाद हो जाएगा फोर अनपात फाइब इसके आयू का अनपात तो ये जो जो छो वर्स बाद है तो इसको हमको पहले वर्तमान मिलाना पड़ेगा ठिक है तो इसमें हमको 6-6 साल इसमें घटाना पड़ेगा उसके बार ये वर्तमान में आएगा तो ये हो जाएगा आपको 4x-6 और ये हो जाएगा 5x-6 ओके अब देखिए कोस्टन में क्या बोल रहा है question में बुर रहा है अगर Ram का वर्दमान आयू 20 वर्स है ओके तो इसमें ये है Ram इसका आयू कितना है 20 वर्स है 4x-6 बड़ावर 20 इसे जो है x का मान आपको निकल जाएगा 4x बड़ावर 20 प्लस 6 26x का मान निकल जाएगा 26 तो हमारी ख्याल से इसमें जो है इनकी मन लिजिए Ram का आयू मन लेते हैं 22 वर्स 22 वर्स मन लिए तो ये हो जाएगा 28 वर्स तो इससे जो है 4x बड़ावर 28 इसलिए x का मान 28 बड़ावर 20 इनकी इससे जो 4 से 28 काटिएगा कितना आएगा 7 आएगा x का मान कितना आगया है 7 x का मान जो है 7 आगया है अब इस x का मान जो है इसमें n की स्याम के age में इसको n की put कर देना है उससे जो है स्याम का वर्स मान आयू निकल जाएगा ओके तो 5x मैनस 6 तो x का मान हमको निकला है 7 5 x 7 मैनस 6 तो 7 पाच्य पाइटीस मैनस 6 इस इकवल टू 29 29 वर्स एज आगया है इसका आणसर स्याम का 29 वर्स आगया आणसर एक व्यक्ति कमेंट कर रहे है एक बार फिर से ओके मैं इस सवाल को एक बार फिर से मैं आप लोग को इनकी समझाने की कोशिस करता हूँ 6 वर्स बात जो है राम और स्याम के आयू का अनुपाद 4 अनुपाद 5 हो जाएगा ठीक है हो जाएगा तो इसमें पहले हम हमने आपको पहले ही इनकी बताया हुआ है इस टैप कोशन में आपको अनुपादिक रासी मानना परेगा अगर आप अनुपादिक रासी नहीं मानते हैं तो फिर आपको कोशन जो है नहीं बनेगा तो इसमें भी आपको अनुपातिक रासी मानना पड़ेगा तो इसमें हमने में अनुपातिक रासी मान लिया एक्स और इसमें भी मान लिया मैंने एक्स अब देखे कोशन में बुल रहा है छो वर्स बाद बाला तो छो वर्स वाद है तो इसको हमको पहले वर्तमान में लाना पड़ेगा तो छो साल इसमें हमको घटाना पड़ेगा उसके बाद ही यह दोनों वर्तमान में आएगा तो छो साल मैंने राम की आयू में घटा दिया उसके बाद 6 साल हमने स्याम की आयू में घटा दिया इसका राम और स्याम का वर्तमान आयू निकल जाएगा तो 4x-6 और फिर जो है स्याम का आयू है 5x-6 अब जो है इसमें कोस्टर में आपको ये बूल दिया है राम का वर्तमान आयू कितना है? इसमें का वर्तमान आयू है एक और कोस्टन मैं इसी पढ़ लेता हूँ जो बहुत ही इंपोरेंट कोस्टन है इस तरफ कोस्टन जो आपकी एक्जाम में आ सकते है ओके तो एक और कोस्टन लेता हूँ इससे थोड़ा हाई लेवल का कोस्टन है आप लोग अच्छा से समझेगा अगर कोई भी इनकी प्रोब्लम आता है तो आप लोग हमें कमेंट कीजिए मैं इसका रिपलाई जो है अब सदूंगा ओके तो कोस्टन है आप लोग के सामने रमेस और मेहस की वरत्वान आयू का अनुपाद दू अनुपाद तीन है वरत्वान आयू का अनुपाद दू अनुपाद तीन है वीडियो चल रहा है कि नहीं चल रहा है और जो है महस और गनिस की वरत्वान आयू का अनुपाद चो अनुपाद पाँच है क्या है कुस्टन में एक पर मैं फिर से पर लूँ महस और गनिस की वरत्वान आयू का अनुपाद चो अनुपाद 5 है अनुपाद 4 तक अनुपाद चो अनुपाद रहा है गनेश की वर्तमान आयू 20 वर्स हो तो इन तीनों के वर्तमान आयू का यूग ज्याद करें साथियों ये कोश्चन जो है इससे पहले वाले कोश्चन से थोड़ा उपड़ वाला कोश्चन मतला हाई लेवन का कोश्चन है इस टैप कोश्चन जो है एक्जाम में आते हैं यह मन के चले एंटी पीसी होगा एंटी पीसी गुरूप डी इस टैप की एक्जाम में जो है यह कोश्चन आते हैं और यह कोश्चन जो है काफी इंपोर्टेंट है तो आप लोग जो है इसे अच्छी तरह से समझेने के कोशिस कीजेगा तो सबसे पहले मैं आपको इसे समझाने के कोशिस करता हूँ रमेस और मेहस के वरतमान आयू का अनुपात कितना है? दो अनुपात तीन है तो हमने आपको पहले ही बताया है इस टेप कोशन में आपको अनुपातिक रासी मानना पड़ेगा तो इसमें मान लेजिए माना की अनुपातिक रासी X मान लेजिए माना की अनुपातिक रासी X ओके अब इसमें ये हो गया रमेस का आयू एक नट मैं आपको अच्छी तरह से समझाने का कुछिस करता हूँ ये हो गया रमेश ये हो गया महेश और ये हो गया गनेश ओके कुछन मेहराम और महेश के आयू का अनुपाद दो नुपाद दीन है ठेक रमेश इसको आड मान लीजिए इसको महेश को i m मान लीजिए गनेश को g मान लीजिए तो r अनुपाद m कितना है 2 अनुपाद 3 है ठेक और उसे परकार इसमें जो है और महेश और गनेश के वरतमान आई when का अनुपाद 6 नुपाद 5 है यहने कि महेश अनुपात गनिश M अनुपात G है कितना 6 अनुपात 5 है तो R पटे M तो सबसे पहले आपको M का मान बराबर करना पड़ेगा इसमें M का मान आपको बराबर करना पड़ेगा इसमें M का मान है 3 और इसमें M का मान है 6 अगर हमने अगर इसमें हमको अगर इसमें हम इसमें दो से गुना करते तो इसमें जो M का मान बढ़ावर हो जाएगा यह हो गया 4 अनुपाथ 6 और यह तो 6 अनुपाथ 5 है वे किया तो अब जो है R अनुपाथ M अनुपाथ Z हो गया कितना 4 अनुपाथ 6 अनुपाथ 5 आप कुस्टेने बोल रहा है कनेश की वर्थमान आयू कितना है बीस वर्थ है तो इसमें कौन है यह है जी है किसका कनेश है और यह 5X जो इसका अनुपातिक रासी हुआ 5X इसका एज कितना है 20 वर्थ 5X is equal to 20 तो इसे आप X का मान निकाल से सकते हैं X का मान निकल गया और जो के 20 X का मान निकल गया है 4 अब इस X के मान से आप रमिस और महिस के आयू निकाल सकते हैं तो यह हो गया आपको रमिस कितना है 4X महिस कितना है 6X और Z कितना है उसका तो मान इनकी 20 वर्थ है वे किया इसमें x कमान रख लिए 4 into x कमान निकलाया 4 इसमें भी 6 into x कमान निकलाया 4 इसमें भी 5 into x कमान निकलाया 4 तो इसमें इनकी 4,4 Inv1 16 इसमें 6,24 और इसमें 5,20 अब問 बोल रहा है इन तीनों के वर्तमान आयू का यूग कितना है तो आप इसका यूग याद कर सकते है इसको भी एड़ कर दिजिए तो यह हो गया है छोचार दस के जिरो हांसिल एक दो दो चार एक पंच एक छो आने कि हमको निकल गया है रमेश, महेश और गनेश के आयू का यूग फल निकला है कितना 60 वर्स एक बार और मैं इसे समझाने की कुशिश करता हूँ आप लोग प्रीज अच्छी तरह समझे रमेश और महेश की वर्तमान आयू का अनुपात है दो अनुपात तीन हमने भी वही किया रमेश को मान लिया आर महेश को मान लिया एम उसके बाद फिर क्या बोल रहा है महेश और गनेश की वर्तमान आयू का अनुपात छो अनुपात पांच है तो हमने गनेश को मान लिया है जी आर अनुपात एम है दो अनुपात तीन फिर M अनुपात G है 6 अनुपात 5 तो इसमें सबसे पहले हमको क्या करना परेगा इसका अनुपात बराबर करना परेगा अगर हम इसका अनुपात बराबर नहीं करते हैं तो फिर हमें अंसर नहीं मिलेगा तो सबसे पहले मेरा काम क्या है इसमें अनुपात को बढ़ाबर करना M का अनुपात है 6 इसमें भी घूरs M है यहाँ पर 3, अगर मैं इसमें दो से multiply करता हूँ तो इसमें भी हमको M जो है बढ़ावर आजाएगा तो हमने उसमें क्या इसमें 2 से multiply कर दिया 4 अनुपात 6 आ गया यह लेहिए से we spend निकल गया है इसके और आर नंपात निकल गया है सोरल आम फाई जोब्ल आनुपाइब करके है इसका जो है निकल डी जेत दोस्तों मैं उम्मिद करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो पिलीज हमारे इस वीडियो को लाइक करे सेर करें अपने फ्रेंड की साथ और हमारे एस्टेटी फाइंड को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नम बने सो थैंक यू भी मच मिलते हैं कल फिर एक और वीडियो के साथ तो ओके बाए